हेलो दोस्तों, welcome to our channel life of south celebrity. दोस्तों, आज की हमारी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सतीश कौशिक की फैमिली के बारे में। तो सबसे पहले आप उनके लिए आरआईपी लिखना ना भूलें। साथ ही अगर आप जानना चाहते हैं उनसे परिवार के बारे में तो आप बने रहें आज की हमारे इस वीडियो में अंत तक। बॉलीवुड एक्टर और शानदार निर्देशक सतीश कौशिक के निधन से उनके परिवार और उनके फैंस को सदमे में डाल दिया है। उनके इस आकस्मिक निधन से अपने परिवार सदमे में है। उनके परिवार की बात करें तो अपने पीछे पत्नी शशि कौशिक और बेटी वंशिका को छोड़ गए हैं। सतीश कौशिक ने फिल्म इंडस्ट्री को अपने बॉलीवुड किरदारों से दर्शकों के चेहरे पर मुस्कान ला दी, लेकिन उनकी निजी जिंदगी में उन पर कई दुखों के पहाड़ टूटे। सतीश कौशिक एक जिंदा दिल व्यक्ति थे और उनकी जिंदा दिली के उनके सभी दोस्त कायल थे। यारों के यार कहलाए जाने वाले सतीश कौशिक ने करियर में भले ही कई सफलताएं हासिल की हों, लेकिन निजी जिंदगी में उन्हें कई दुखों का सामना करना पड़ा। सतीश कौशिक ने साल उन्नीस सौ पचासी में उन्होंने शशि कौशिक संग शादी की थी। उसके साल बाद उन्होंने अपने घर में एक नन्हे मेहमान का स्वागत किया और उनके बेटे शानू कौशिक का जन्म हुआ। कौशिक अपने परिवार के साथ अच्छा समय बिता रहे थे कि तभी करीब दो साल की उम्र में उनके बेटे का निधन हो गया। अपने जिगर के टुकड़े को खोने के बाद एक्टर काफी टूट गए थे। उसके बाद उनके घर की किलकारी नहीं गूंजी, लेकिन छप्पन साल की उम्र में सतीश कौशिक ने एक बार फिर अपनी जिंदगी में रंग भरने का फैसला लिया और सरोगेसी के जरिए उन्होंने अपनी एक बेटी का स्वागत किया। साल 2012 में सरोगेसी के जरिए सतीश कौशिक और शशि कौशिक एक बार फिर से पेरेंट्स बने। अब एक्टर की मौत के बाद उनकी पत्नी और उनकी बेटी अकेले रह गए हैं। हरियाणा में जन्मे सतीश कौशिक कैसे बने मुंबई के राजा, अगर आप ये जानेंगे तो आपको पता लगेगा। सतीश कौशिक का दिल्ली से गहरा नाता रहा है और उन्होंने अंतिम सांस भी दिल्ली में ही ली है। साल उन्नीस सौ छप्पन में सतीश कौशिक का जन्म हरियाणा के महेंद्रगढ़ में हुआ था। उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई करने के बाद दिल्ली का रुख किया। दिल्ली में किरोड़ीमल कॉलेज में ग्रेजुएशन करने के बाद उन्होंने एक्टिंग में अपना हाथ आजमाने का फैसला किया। दिल्ली में उन्होंने नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में एडमिशन लिया और एक्टिंग के गुर सीखे। इसके बाद उन्होंने मुंबई का रुख किया और साल उन्नीस सौ तिरासी में उन्होंने एक्टिंग में डेब्यू किया। वेल दोस्तों, आपको उनके परिवार के बारे में जानकर कैसा लग रहा है? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही तमाम ऐसे और खबरों को पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।